सुनने में आया है कि NPCI ने काफ़ी सारे AEPS companies को AEPS जो चलाते हैं उनका यूज़र ID को ब्लॉक कर दिया है पर्टिकुलर कुछ बैंक का ट्रांजेक्शन करने के लिए। ऐसा क्यों हुआ है और इसके बारे में सच्ची बात मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं, तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले तो जान लीजिए, अगर आप और अमाउंट कस्टमर का ट्रांजेक्शन करते हैं जैसे कि 1010, 2020, 3030, तो अभी तक NPCI की तरफ से ये आपको स्ट्रिक्टली एक्शन नहीं लिया गया है, लेकिन काफ़ी सारे लोग इसके बारे में वीडियोस बना रहे हैं जो कि मैं इसके पीछे की सच्चाई बताने वाला हूँ। अगर आप paynearby, Spice Money, RNFI, Redbull business mall, CSC का DigiPay या फिर कोई भी बैंक का CSP ही क्यों ना आप चला रखे हो, आपको ये बात जान लेना चाहिए, अगर आप किसी भी कस्टमर का 1000 से 1010 निकालते हैं तो वो कस्टमर का मर्जी है। अगर कस्टमर चाहे तो अपने अकाउंट से कुछ भी अमाउंट का ट्रांसफ़र वो कर सकता है 100 रुपये से ज़्यादा। जैसे कि वो चाहता है कि 2020 रुपये निकालना, तो आप उसे मना नहीं कर सकते, आपको निकालना ही होगा। हाँ, आपके पास छुट्टे नहीं है वो अलग बात है, लेकिन काफ़ी सारे लोगों का कहना यही है और बहुत सारे लोग बोल भी रहे हैं कि अगर आप 1010, 2020, 3010, 4040 ऐसा कुछ अगर ट्रांजेक्शन करेंगे तो आपका AEPS ID बंद हो जाएगा, यानी कि ब्लॉक्ड हो जाएगा। और ये भी बताया जा रहा है कि बैंक ऑफ बड़ौदा ने ये बात को सीरियसली लेकर अपनी AEPS जो यूज़र है उनको स्ट्रिक्टली ये एक्शन ले रहा है और जो लोग भी इतना और अमाउंट ट्रांजेक्शन कर रहे हैं उनका ID को ये ब्लॉक कर रहा है। एक बार आपका ID block हो जाता है तो आप सोचते हैं कि मैं किसी और कंपनी से जुड़ूंगा, उसके बाद उसका AEPS ID लेकर काम करूंगा, लेकिन पैन कार्ड जो है आपकी सभी में लिंक्ड होता है, इसीलिए आपको ऐसा परमिशन नहीं है। लेकिन ये जो रूल है NPCI ने जो जारी किया बोल रहे हैं, अभी तक कोई भी प्रूफ नहीं दिया है, या फिर NPCI की ऑफिशियल वेबसाइट से भी मैंने काफ़ी वहाँ पर रिसर्च किया तो वहाँ पर ऐसा कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं है। और मैंने अपने लेवल पर इंक्वायरी किया तो पता चला कि कुछ बैंक हैं जो कि अर्ड अमाउंट को लेकर सीरियसली है। और काफ़ी सारे लोग बहुत सारे वीडियोस में कमेंट कर रहे हैं, मैं पढ़ा रहा था तो आपको मैं स्क्रीनशॉट लगा दूंगा कि अगर आप अपने मर्जी से जितना भी अगर आप ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो उसको मतलब कोई भी नहीं रोक सकता। अगर आपके पास आईडी है और मैं जाता हूँ आपको बोलता हूँ कि मेरे को 5050 रुपया विड्रॉल करना है, अगर आप बोलेंगे तो मैं 5050 की जगह 5050 तो ले लूँगा और मैं आपको एक्स्ट्रा 20-30 रुपया दे दूँगा, क्योंकि वो अलग बात है, वो नॉन ऑफिशियली है। लेकिन आप ये नहीं बोल सकते कि मैं आपका 5050 रुपया नहीं निकाल सकता, आप ऐसा नहीं बोल सकते क्योंकि वो मेरा ही पैसा है, मेरे ही अकाउंट में है, इसीलिए मैं जितना बोलूँगा उतना ही आपको विड्रॉल करना होता है। ये आपका तो रूल है, आपका ये फ़र्ज़ है। तो इसके बारे में किसी के पास इन्फॉर्मेशन नहीं है और प्रूफ किसी के पास नहीं है। सब लोग बोल रहे हैं, मैं भी बोल रहा हूँ, लेकिन प्रूफ किसी के पास नहीं है। इसके बारे में आपका क्या ख्याल है, मैं आपका जानना चाहता हूँ सुझाव, क्योंकि काफ़ी सारे AEPS company जो है कमीशन जो देती है उससे आप मतलब कि नहीं चल सकते। अगर आप कमीशन के बेस में देखेंगे तो आप हर महीने 3-4 हज़ार से ज़्यादा कमा ही नहीं सकते, तो अपने फैमिली को क्या आप मतलब सेटल कर सकते हो। तो इसीलिए आपको नॉन ऑफिशियली जो भी लेना है ले सकते हैं। अगर कोई भी बंदा 5,000 विड्रॉल करता है तो जो भी 20-30 रुपया होगा या फिर जो भी अपने हिसाब से आप सेट करेंगे, आप नॉन ऑफिशियली लीजिए, वहाँ पर मत काटिए, ऐसा बोल रहे हैं। लेकिन कस्टमर ही बोल रहा है खुद कि मेरे को इतना ही लेना है, तो आप क्या कर सकते हैं। सो अगर आपके पास भी एक AEPS ID है, AEPS ID चलाते हैं, तो आपको भी ये बातों का ध्यान रखना चाहिए कि कितना ट्रांजैक्शन करना चाहिए, कितना नहीं करना चाहिए। मेरे हिसाब से तो जो सभी लोग बोल रहे हैं सही बोल रहे हैं। आपको अगर कोई कस्टमर आएगा कि 2000 रुपये निकालना है तो आप 2020 नहीं निकालें, क्योंकि 2000 ही निकालें, क्योंकि वो रूल है। 20 रुपये एक्स्ट्रा लीजिए वो अलग बात है, लेकिन उसके लिए NPCI ने जारी किया है या फिर कोई अदर बैंक ने ये बंद कर दिया है जिसका कोई प्रूफ ही नहीं है, तो हम इसके बारे में कुछ नहीं बता सकते। आपके एरिया में क्या क्या हो रहा है या फिर आपकी जो लोकेशन में AEPS ID के लेकर इस बारे में क्या कहना है, आप इस वीडियो के नीचे कमेंट ज़रूर कीजिएगा।